शादीशुदा महिला ने गांव में ही बनाए तीन तीन प्रेमी और तीनों प्रेमियों संग करती थी गंदा काम। सिर्फ एक खुफिया सिम के जरिए खुल गया पूरा राज। बारह साल की शादी, पति का साथ और शादीशुदा जिंदगी में एक एक कर तीन प्रेमियों की एंट्री। पूजा को शिकायत थी कि उसका पति उसके साथ मारपीट करता है और उसे प्यार नहीं करता। बस इसी प्यार की तलाश में पूजा ने अपने कदम घर की दहलीज के बाहर रख लिए। पति को छोड़कर पूजा पहले प्रेमी के साथ महाराष्ट्र में लगभग दो महीने रहती है। इसके बाद उसे दूसरा प्रेमी मिलता है। अब पूजा अपने सारे सपने दूसरे प्रेमी के साथ देखने शुरू कर देती है। कुछ वक्त बीता, उसके जिंदगी में तीसरे प्रेमी की एंट्री होती है। अब इन्हीं तीनों प्रेमियों के साथ मिलकर पगलाई पूजा ने वो साजिश रच डाली जिसको सुनने और जानने के बाद आपका भी कलेजा कांप जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के निषाद, स्वागत करता हूं आप सबका दर्शक न्यूज़ 24 में। दोस्तों आज मैं आप लोगों के समक्ष फिर से एक सच्ची कहानी लेकर उपस्थित हूं, एक सच्ची घटना लेकर उपस्थित हूं जिसको सुनने और जानने के बाद आपके पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी। आज की जो कहानी है वो एक पत्नी की है कि किस तरह से अपने पति के साथ ऐसी साजिश रचती है कि अब वो पति इस दुनिया में नहीं है। दोस्तों पत्नी को अर्धांगिनी कहा जाता है, लेकिन आज की जो सच्ची घटना मैं आप लोगों को सुनाने जा रहा हूं, इसको सुनने और जानने के बाद आप लोग खुद फैसला कीजिएगा, क्या ऐसी पत्नियों को अर्धांगिनी कहा जाएगा या फिर इनको कैसे संबोधित किया जाएगा। दोस्तों 26 जुलाई 2024 की सुबह तकरीबन 6 बजे का वक्त था। uttar pradesh के Kanpur देहात में पड़ने वाले मनकापुर इलाके में कुछ लोगों की नज़र सड़क किनारे पड़ी एक लाश पर पड़ती है। लाश के ऊपर एक बाइक टिकी हुई थी। मामले की सूचना पुलिस को दी जाती है और पता चलता है कि ये लाश गांव के ही रहने वाले गुरुचरण नामक आदमी की है। गुरुचरण को शराब पीने की लत थी, इसलिए शुरुआत में यह अंदेशा लगाया गया कि नशे की हालत में गिरकर उसका एक्सीडेंट हुआ होगा जिससे उसकी जान चली गई होगी। लाश के ऊपर कोई चोट के निशान नहीं थे। पुलिस पंचनामा करती है और बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। इस बीच गुरुचरण का बड़ा भाई राजकुमार पुलिस थाने पहुंचता है और आरोप लगाता है कि उसके भाई की मौत हादसा नहीं बल्कि उसकी हत्या की गई है। ये सुनकर पुलिस अधिकारियों के होश उड़ जाते हैं। अगले दिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है तो गुरुचरण के भाई राजकुमार का शक यकीन में बदल जाता है। दरअसल गुरुचरण की हत्या गला घोट कर की गई थी।
अब पुलिस केस दर्ज करती है और मामले की तफ्तीश में जुट जाती है। राजकुमार अपनी शिकायत में आरोपी के तौर पर गुरुचरण की पत्नी पूजा, तीन अन्य लोगों जिनका नाम गुलाब सिंह, शिवम और विष्णु के नाम लिखवाता है। केस की तफ्तीश में जुटी पुलिस सबसे पहले पूजा और बाकी के तीन आरोपियों की कॉल डिटेल्स चेक करती है। तहकीकात में पता चलता है कि गुलाब सिंह के फोन पर हर दिन एक नंबर से लगातार लंबी बातचीत होती थी। पुलिस अब इस नंबर की डिटेल्स खंगालती है और जब सच्चाई खुलती है तो बेहद चौंकाने वाली जानकारी सामने आती है। ये नंबर गुरुचरण की पत्नी पूजा के नाम पर था। जो नंबर सामने आता है जिससे गुलाब सिंह आए दिन फोन में बातचीत किया करता था, उस नंबर की जो जानकारी मिलती है, जो खुलासा होता है, वो मृतक गुरुचरण की पत्नी पूजा के नाम पर था। यहाँ एक और दिलचस्प बात निकलकर सामने आती है। दरअसल इस नंबर को पूजा ने सबकी नज़रों से छिपा कर रखा था। इस सिम को पूजा तभी इस्तेमाल करती थी जब उसे गुलाब सिंह से बातचीत करनी होती थी। अब पुलिस गुलाब सिंह और पूजा को हिरासत में ले लेती है और पूछताछ करती है। सख्ती करते ही दोनों टूट जाते हैं और इसके बाद गुरुचरण के कत्ल की खौफनाक कहानी सामने आती है। पुलिस पूछताछ में पूजा बताती है कि गुरुचरण से उसकी शादी करीब 12 साल पहले हुई थी। शादी के बाद से ही गुरुचरण शराब पीकर उसके साथ मारपीट करता था। इसी बीच पूजा की मुलाकात गांव के ही रहने वाले शिवम नाम के युवक से होती है। धीरे धीरे दोनों के बीच नज़दीकियां बढ़ने लगती हैं और वो नज़दीकियां प्यार में तब्दील हो जाती हैं। एक दिन पूजा घर छोड़कर पहले प्रेमी शिवम के साथ महाराष्ट्र चली जाती हैं। महाराष्ट्र में दोनों लगभग दो महीने तक साथ रहते हैं और इसके बाद पूजा गांव वापस आ गई, यानी कि दो महीने महाराष्ट्र में रहने के बाद पूजा गांव वापस आ जाती है। जब वो दो महीने शिवम के साथ महाराष्ट्र से बिताने के बाद गांव आती है, तब पूजा की ज़िंदगी में उसके दूसरे प्रेमी विष्णु की एंट्री होती है। दोनों की बातचीत धीरे धीरे संबंधों में बदल जाती है। कुछ महीने और बीतते हैं तो पूजा की नज़दीकी अपने चचेरे देवर गुलाब सिंह से बढ़ जाती है। अब गुलाब सिंह पूजा के तीसरे प्रेमी के रूप में आते हैं और ये रिश्ते में पूजा के चाचा ससुर के लड़के थे गुलाब सिंह। तो अब चचेरे देवर गुलाब सिंह से उनकी नज़दीकियां बढ़ने लगती हैं। अब पूजा के तीन प्रेमी हो चुके थे।
इसी बीच पूजा के पति को कहीं से पता चल जाता है कि उसकी बीवी के संबंध गुलाब सिंह से है, यानी कि उसके चाचा के लड़के के साथ। गुलाब सिंह जब भी उसके घर के सामने से गुजरता था तब गुरुचरण गुलाब सिंह को देखने के बाद भड़क जाया करता था और कहीं ना कहीं वो गाली गलौज किया करता था। जो भी उसके दिमाग में चलता था वो कह दिया करता था, क्योंकि भाई जाहिर सी बात है जब किसी भी पति को ये पता चलेगा कि उसके पत्नी के किसी दूसरे व्यक्ति से साथ अवैध संबंध है तो जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ तो करेगा ही। ऐसे में जब भी कभी घर के सामने से गुलाब सिंह गुजरता था तो गुरुचरण को काफ़ी गुस्सा आता था और वो गाली गलौज करने लगता था। ऐसे में पूजा ने अपने तीनों प्रेमियों के साथ मिलकर पति को रास्ते से हटाने का फैसला कर लिया। जब पूजा देखती रही कि आए दिन मेरा पति गुरुचरण मेरे प्रेमियों को गाली देता है और जली कटी बोलता है, तो पूजा ने अपने पति गुरुचरण को रास्ते से हटाने के लिए एक साजिश रचती है। साजिश दोस्तों 12 दिन में तैयार की जाती है, यानी कि 12 दिन लगते हैं साजिश को तैयार करने में। कैसे करते हैं? सबसे पहले पूजा ने एक नया सिम कार्ड खरीदा और पति से छिपाकर इस नंबर से गुलाब सिंह के साथ बातें करने लगी। उसने गुलाब सिंह को अपने पति की हत्या के लिए तैयार किया और प्लान में बाकी दोनों प्रेमियों को भी शामिल कर लिया। जो पहले के दो प्रेमी थे, लेकिन सबसे पहला प्रेमी तो शिवम होता है और दूसरा प्रेमी विष्णु होता है, तीसरा प्रेमी चचेरा देवर गुलाब सिंह होता है। पूजा के पति गुरुचरण को पहले प्रेमी यानी कि जो पूजा का पहला प्रेमी था शिवम, उसके बारे में जानकारी होती है और जो सबसे लास्ट वाला तीसरा प्रेमी होता है यानी कि चचेरा देवर गुलाब सिंह, उसके बारे में जानकारी होती है। लेकिन जो दूसरे नंबर का प्रेमी होता है विष्णु, उसके बारे में पूजा के पति गुरुचरण को कोई जानकारी नहीं होती है। दो प्रेमियों के बारे में गुरुचरण को जानकारी होती है, लेकिन विष्णु के बारे में उसे नहीं पता था। इस तरह से चारों लोगों ने मिलकर, यानी कि गुरुचरण की पत्नी पूजा, पहला प्रेमी शिवम, दूसरा प्रेमी विष्णु और तीसरा प्रेमी गुलाब सिंह, यानी कि चारों लोगों ने मिलकर गुरुचरण को रास्ते से हटाने का प्लान बनाते हैं कि उसकी कैसे हत्या की जाए और कैसे उसको रास्ते से हटाया जाए। तो इस तरह से इनका जो प्लान होता है वो 12 दिन में बनकर तैयार होता है। प्लान के अनुरूप अब ये लोग घटना को अंजाम देने के लिए पूरी तरह से तैयारी बना लेते हैं, जिसमें इन चारों में से विष्णु को तैयार किया जाता है। विष्णु को इसलिए तैयार किया जाता है क्योंकि पूजा बताती है कि विष्णु के बारे में मेरे पति गुरुचरण को कोई जानकारी नहीं है, वो खाली शिवम के बारे में जानता है और गुलाब सिंह के बारे में जानता है, और इसलिए गुरुचरण के शराब की लत का फ़ायदा उठाते हुए विष्णु का इस्तेमाल किया जाता है और विष्णु को कहा जाता है कि तुम जाओ और ये शराब का आदी है और शराब वराब पिलाने के बहाने इसको ले जाओ, कहीं पहले शराब पिलाओ, इसके बाद फिर घटना को अंजाम दिया जाएगा। बिल्कुल प्लान के हिसाब से विष्णु जाता है, शराब लेता है और शराब लेकर जाता है, गुरुचरण से मिलता है। और ऐसे गांव में आमतौर पर लोग मिलते हैं कि आओ भैया कैसे हो, आप बड़े दिन बाद आए हो, चलो आज ये करते हैं वो करते हैं, पार्टी उल्टी देने के बहाने। विष्णु गुरुचरण को लिवा कर खेतों की तरफ निकल जाता है और खेतों के मेड़ पर बैठकर दोनों पीने लगते हैं। बस शराब पी ही चुके थे, जब शराब खत्म हो गई और गुरुचरण को नशा हुआ तो उसके बाद पूजा का पहला प्रेमी शिवम और तीसरा प्रेमी गुलाब सिंह भी उस जगह पर पहुंच जाते हैं। गुलाब को देखकर गुरुचरण फिर से पहले की तरफ भड़क गया और उसको गालियां देने लगा। तो इसी बीच जब गुलाब सिंह को देखकर गुरुचरण भड़क जाता है और गालियां देने लगता है तो दूसरे नंबर का जो प्रेमी होता है, जो गुरुचरण को लेकर शराब पिलाने के लिए खेत पर जाता है विष्णु, वो पीछे से गुरुचरण के गले में गमछा डालता है और गमछा पकड़कर कसने लगता है। विष्णु के गमछा कसने पर जब गुरुचरण विष्णु के हाथ नहीं आता है तो ऐसे में गुलाब सिंह और पहला प्रेमी शिवम मिलकर विष्णु का साथ देते हैं और तीनों मिलकर गमछे से उसका गला कसकर मौत के घाट उतार देते हैं। अब इसके बाद जब गुरुचरण मर जाता है तो उसके लाश को नेचुरल मौत यानी कि एक्सीडेंटल मौत दिखाने के लिए ये लोग प्लान करते हैं। करते क्या है कि गुरुचरण को मारने के बाद ये लोग उसी की बाइक पे सवार होते हैं और उसको बीच में बिठाते हैं और शिवम गाड़ी चलाता है और ये लोग लेकर जाते हैं। तो सड़क के किनारे गाड़ी को कुछ इस तरह से झुका कर गिराते हैं कि एक पाँव उसका बाइक के नीचे दबा रहता है, एक पाँव, पाँव जो है बाइक के ऊपर रहता है और सड़क किनारे उसकी लाश गिरा देते हैं, ताकि देखने वाले लोग ये समझें कि गुरुचरण शराब का आदी है, शराब तो पीता ही है, तो पी उकर कहीं से आ रहा होगा तभी गिरा होगा और गिरने की वजह से इसकी मौत हो गई होगी। और होता भी यही है कि अगले दिन जब गांव वाले उधर से गुजरते हैं तो देखते हैं कि सड़क के किनारे एक लाश पड़ी हुई है, लेकिन लोग बाग पहले चेहरा नहीं देखते हैं, बस पुलिस को सूचना दे देते हैं। पुलिस आती है, तब गांव वाले जब इकट्ठा होते हैं तब उसको पहचानते कर ये तो अपने गांव का ही व्यक्ति है गुरुचरण। गुरुचरण की बॉडी को पुलिस अच्छे से देखती है, उसकी बॉडी पर कहीं भी चोट के निशान नहीं होते हैं। तो पुलिस बॉडी को पंचनामा कर पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है और भेजने के बाद जैसे ही पता चलता है कि गुरुचरण की बॉडी पोस्टमार्टम के लिए गई है। उसका बड़ा भाई राजकुमार थाने पहुंच जाता है। थाने पहुंचने के बाद वो पुलिस को बताता है कि मेरी भाई की मौत हादसा नहीं बल्कि उसकी हत्या की गई है और इस तरह से वो थाने में जाकर अपना शिकायती पत्र देता है, जिसमें शिकायत में वो अपने छोटे भाई गुरुचरण की पत्नी पूजा और उसके तीन प्रेमियों, पहला प्रेमी शिवम और दूसरा प्रेमी विष्णु, तीसरा प्रेमी गुलाब का नाम देता है। बस फिर क्या था, पुलिस एक्शन में आती है, तफ्तीश में जुट जाती है। पुलिस छानबीन के दौरान सबसे पहले तो इन तीनों चारों आरोपियों की कॉल डिटेल्स चेक करवाती है, जिसमें गुलाब सिंह का नंबर जब पुलिस खंगालती है तब पता चलता है कि गुलाब सिंह के फ़ोन पर एक नंबर से फ़ोन आता था, जिसमें बड़ी देर तक लंबी लंबी बातचीत की जाती है। फिर जब एक का खुलासा हुआ तो इस तरह करके पूरे घटनाक्रम का खुलासा हो जाता है। फिर खुलासा होने के बाद संबंधित धाराओं में अभियोग पंजीकृत पुलिस चारों आरोपियों को, चारों गुनहगारों को जेल भेज देती है। तो दोस्तों ये सच्ची कहानी Kanpur की थी, uttar pradesh के Kanpur के मनकापुर इलाके की थी। आए दिन इस तरह की तमाम घटनाएं सामने आती रहती हैं, जिसको सुनने और जानने के बाद हृदय विदीर्ण हो जाता है, कहीं ना कहीं मन सोचने पर मजबूर हो जाता है कि क्यों लोग बाग ऐसा करते हैं। तो दोस्तों बता दें कि ऐसी कहानियों को सुनाने का मकसद किसी को हताहत करना या परेशान करना नहीं था, बल्कि आपको जागरूक करना और सचेत करना है कि आए दिन समाज में घट रही ऐसी घटनाओं को सुनकर और जानकर आप लोग सावधान रहें, सतर्क रहें और इस तरह की जो घटनाएं समाज में हो रही हैं उनसे दूर रहें और ऐसी ऐसी घटनाओं को देखने, सुनने और जानने के बाद उससे आप लोग सीख लें, ताकि आगे चलकर आप लोगों को किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो। तो दोस्तों पूरी कहानी सुनने और जानने के बाद फिलहाल आप लोग किस फैसले पर पहुंचे हैं, आप लोग क्या सोचते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों मेरा विनम्र आग्रह है आप लोगों से कि आप लोग कहाँ से इस वीडियो को देख रहे हैं तो कम से कम अपने स्थान का नाम मेंशन करें। और दूसरी बात दोस्तों, अगर चैनल में आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं इसी तरह की किसी दूसरी कहानी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।